डायनेस्टी डायनेस्टी मतलब ये है कि जब when member of the same family become rulers one after another एक ही फैमिली के सारे मेंबर एक के बाद एक राजा बनते हैं तो डायनेस्टी होती है। उस मतलब जन वही उसी में चल रही है चीज़ें। एक ही फैमिली के सारे, एक ही फैमिली के अंदर हैं सारे के सारे जो इम्पोर्टेंट पर्सन है या राजा है। मतलब वो जो राजपाट वो दूसरी जगह नहीं जा रहा है। तो वो है dynasty when member of the same family become ruler one after another इसे कहते हैं डायनेस्टी एक ही फैमिली से राजा बन रहा है तो। यहाँ में अशोक के बारे में पढ़ना है तो अशोक किससे, किस डायनेस्टी से थे? वो थे मौर्यन डायनेस्टी से। उनका जो साम्राज्य था वो इस्टेब्लिश किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य के वो ग्रैंडसन है। तो मौर्यन वाज ए डायनेस्टी तीन इंपॉर्टेंट रूलर हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, फिर उनके बेटे बिंदुसार, फिर अशोक। बिंदुसार अशोक के फादर। अशोक किसके ग्रैंडसन है? चंद्रगुप्त मौर्य के। और किसके सन है? बिंदुसार के। चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हटा के उनके राज्य को लिया था। इस चीज़ में उनकी हेल्प की थी चाणक्य ने, चाणक्य या कौटिल्य। उन्होंने लिखा था अर्थशास्त्र। चंद्रगुप्त मौर्य मतलब मौर्य वंश, डायनेस्टी डायनेस्टी मतलब एक ही उसमें जब एक ही उसमें चल रहा है, घर में सारे राजा चल रहे हैं, किसी दूसरे को नहीं राजपाट है, तो डायनेस्टी वाला सिस्टम ये है। चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य ने हटाया था धनानंद को with the help of Chanakya. Chandragupta Maurya के बेटा हुआ बिंदुसार, उन्होंने एस्टेब्लिश किया और फिर उसका बेटा हुआ अशोक, जो काफ़ी फ़ेमस हुआ मौर्यन डायनेस्टी में। एम्पायर और किंगडम में क्या डिफरेंस है? तो एम्पायर काफ़ी बड़ा है किंगडम के कंपैरिजन में। एम्पायर को हैंडल करने करने वाला होता है एम्पायर। एम्परर को ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए किंग से। किंग है किंगडम का जो राजा है वो किंग, एम्पायर का है एम्परर। तो एम्परर को ज़्यादा रिसोर्स चाहिए क्योंकि उसका एम्पायर काफ़ी बड़ा है और उसे मेंटेन करने के लिए चाहिए बिग आर्मी, और आर्मी के पे करने के लिए चाहिए रिसोर्सेज या पैसा। इस पैसा को कलेक्ट करने के लिए emperor emperor need more resources than king because empires are larger than kingdom. Empire बड़ी है किससे? किंगडम से, और तो उन्हें चाहिए big armies. So also they need a large number of official who collect tax. उन्हें बिग बड़ी आर्मी भी रखनी है और कलेक्ट जो टैक्स भी कलेक्ट करना है, क्योंकि टैक्स से ही सारे काम चलने हैं फिर। तो टैक्स कलेक्ट करने के लिए भी उन्हें लोग चाहिए। टैक्स एंड ट्रिब्यूट में क्या डिफरेंस है? ट्रिब्यूट वो है जो लोग अपनी इच्छा से राजा को दे रहे हैं। टैक्स वो है जो राजा ने लगाया है, जो रेगुलर इंटरवल पर राजा को दिया जाना है, रेगुलर बेस पे दिया जाना है। और ट्रिब्यूट वो है जो राजा को अपनी मर्ज़ी से लोग दे रहे हैं।
A very big kingdom या an empire empire that Ashoka ruled was founded by his grandfather. Ashoka ने जिस पे राज किया वो उसके ग्रैंडफादर ने उसे फाउंडेड किया था। चंद्रगुप्त मौर्य कब? तेईस सौ साल पहले। चंद्रगुप्त मौर्य सबको सपोर्ट किया था कौटिल्य ने। जो चाण जो कौटिल्य या चाणक्य एक ही आदमी के दोनों नाम है। जो चाणक्य के आइडियाज़ उन्होंने लिखे अर्थशास्त्र में एक बुक लिखी, उसे कहा गया अर्थशास्त्र, जिसकी बहुत सारी चीज़ें भी फ़ेमस हैं। जो एम्पायर काफ़ी बड़ा था, उसमें बहुत काफ़ी बहुत सारी सिटीज़ थी तो उन्हें हैंडल करने के लिए लोग भी चाहिए। तो मेन सिटी थी पाटलिपुत्र एंड तक्षशिला एंड उज्जैन। तक्षशिला जो नॉर्थ वेस्ट के लिए गेटवे था मतलब पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की साइड का गेटवे। और उज्जैन रूट था नॉर्थ टू साउथ के बीच में पड़ने वाला मेन चीज़, मेन जगह थी। एम्पायर काफ़ी बड़ा था तो उसमें people in different part of the empire, उनकी डिफरेंट लैंग्वेज थी, डिफरेंट काइंड ऑफ़ फ़ूड वो लेते थे, डिफरेंट टाइप ऑफ़ क्लोथ्स वो पहनते थे, क्योंकि काफ़ी बड़ा एरिया था उनके एम्पायर में। तो ये चीज़ें दिक्कत करने वाली थी। तो जो बड़ा एम्पायर था उसे हैंडल करने के लिए लोग भी ज़्यादा चाहिए, मतलब राजा तो राज वहीं कर सकता ना, एक लिमिटेड एरिया पे ही। तो वो अपॉइंट करते थे गवर्नर। मौर्यन एम्पायर बहुत बड़ा था तो different part were ruled by differently. Pataliputra under the direct control of the emperor, Pataliputra capital, और कैपिटल में राजा ही बैठेगा। और जो दूर दूर के पार्ट थे उन्होंने ऑफिशियल्स जो अपॉइंट किए थे टैक्स कलेक्ट करने के लिए, कहाँ से टैक्स कलेक्ट करना है, फार्मर्स से, हार्डर से, क्राफ्ट पर्सन से और ट्रेडर से, इनसे टैक्स लेने के लिए उन्होंने बहुत सारे ऑफिशियल्स रखे थे। उन ऑफिशियल्स को देते सैलरी और वो ऑफिशियल्स टैक्स कलेक्ट करते थे बहुत दूर दूर के जो पार्ट थे वहाँ से। टैक्स कलेक्ट करने के लिए उन्होंने लोग रखे थे, वो लोगों को देते सैलरी। और जो बड़े बड़े प्रोविंस थे वहाँ पर जो हैंड जो उन्हें हैंडल करना आसान नहीं था, तो वहाँ उन्होंने अपॉइंट करते थे गवर्नर, और गवर्नर होगा रॉयल प्रिंस। उनके जो राजकुमार थे वो वो गवर्नर थे जो दूर दूर प्रोविंस थी उनके। मौर्य जो कंट्रोल करते थे रोड और रिवर्स को भी, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पार्ट था ट्रांसपोर्ट का। वहाँ जंगल भी थे, लोग उसमें जंगलों में रह रहे थे, तो जो लोग जंगलों में रहते थे वो एलिफेंट या टिम्बर, हनी, वैक्स जो भी जंगलों से मिलता था वो उन्हें ऑफर करते थे मौर्यन के ऑफिशियल्स को।
अशोक जो इसने अशोक ने जहाँ राज किया वो फाउंडेड किया था उसके ग्रैंडफादर चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने उस धनानंद से छीना था वो। चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य की इसमें हेल्प की थी चाणक्य ने। चाणक्य ने लिखा अर्थशास्त्र। इनका राज्य बहुत बड़ा था। तो उसे हैंडल करने के लिए दिक्कत थी। कैपिटल थी पाटलिपुत्र। जो पाटलिपुत्र था, वहाँ तो राजा ही एम्परर ही राज करता था, बट जो दूर दूर के प्रोविंस थे, वहाँ पर वो अपॉइंट करते थे गवर्नर। और गवर्नर जो थे वो रॉयल प्रिंस ही होते थे। बड़ी आर्मी थी तो टैक्स कलेक्ट करना था। बहुत सारी मेंटेनेंस था तो टैक्स कलेक्ट करने के लिए उन्होंने ऑफिशियल्स रखे थे। ऑफिशियल्स को देते सैलरी। Ashoka एक अलग टाइप के रूलर थे, वो काफ़ी फ़ेमस हुए। मौर्यन डायनेस्टी में फ़ेमस, सबसे ज़्यादा फ़ेमस यही है। उन्होंने अपने जो इंस्क्रिप्शन लिखवाए वो प्राकृत में लिखवाए, प्राकृतिक वैस जो कॉमन लैंग्वेज थी तब। सबसे फ़ेमस इनका था कलिंगा का वार। वहाँ पर उन्होंने सब सारी मार्केट सब कुछ देखा बर्बाद होते हुए तो उन्होंने छोड़ दिया फिर वहाँ युद्ध करना। Ashoka Ashoka ने कलिंगा की लड़ाई लड़ी, वो जीत भी गई। But it was so horrified when he saw the violence and bloodshed. मतलब इतना बेकार था उसे देखना। उन्होंने डिसाइड किया not to fight any more wars. उन्होंने डिसाइड किया कोई वार नहीं लड़ा जाएगा। अशोक ही एक एकमात्र किंग है हिस्ट्री में जिन्होंने जीतने के बाद छोड़ दिया था सब कुछ वहाँ। उसके बाद उन्होंने युद्ध करना ही छोड़ दिया। अशोक ने देखा उसका जो उसका जो है एम्पायर वो काफ़ी बड़ा है तो वहाँ डिफरेंट टाइप के लोग हैं तो डिफरेंट टाइप के रिलीजन वो मानते हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ें अलग अलग हैं। तो उसने एक कॉमन धर्म लेके आया वो, उसे कहा Ashoka धामा। इसमें क्या नहीं था, इसमें did not involve worship of God और performance of performance of sacrifice. मतलब उसमें राज मतलब भगवान की पूजा का इसमें कुछ वो नहीं था करनी है या कोई सेक्रीफाइस करना है। ये जो इनका धामा था ये इंस्पायर्ड था बुद्धा की टीचिंग से। उस अशोक ने देखा कि यहाँ बहुत सारी दिक्कतें, there are number of problems, जैसे कि जो लोग हैं एम्पायर में वो डिफरेंट रिलीजन फॉलो करते हैं तो आपस में कन्फ्लिक्ट भी हो जाता है उनमें। वो एनिमल्स की बलि भी देते हैं, सेक्रीफाइड करते हैं। स्लेव और जो सर्वेंट है उन्हें अच्छे से ट्रीट नहीं करते। सारी मुसीबतें देख के अपना नया धर्म लेके आए। उन्होंने देखा बहुत सारे रिलीजन है तो कन्फ्लिक्ट होगा। एनिमल्स को मारते हैं वो सेक्रीफाइस के रूप में, सर्वेंट और स्लेव का अच्छे से ट्रीट नहीं है, इल ट्रीटेड है।
तो फैमिलीज़ में अभी आपस में लड़ाई है तो अशोक ने फेल्ट किया कि उसका उसकी ड्यूटी है कि वो इन प्रॉब्लम को दूर करे। तो उसने अपॉइंट किया धर्मा महामाता। किस लिए? तो for teaching people about Dhamma. लोगों को धामा के बारे में बताने के लिए उन्होंने एक अपॉइंट किया ऑफिशियल से कहा धामा महामाता। अशोक का जो मैसेज था उन्होंने इस लिखवाया कहाँ रॉक पे, पिलर्स पे, इन जो उनके ऑफिशियल्स थे उन्होंने इंस्ट्रक्ट किया कि इसके मैसेज को फैलाओ और जो पढ़ना लिखना नहीं जानते उन्हें पढ़ के बताओ इस पर लिखा क्या है, क्या मतलब इसका। अशोक ने मैसेंजर्स जो थे उसका धामा को फैलाने वाले दूर दूर तक भेजे, जैसे कि सीरिया में भेजे, इजिप्ट में भेजे, ग्रीस और श्रीलंका में भेजे। बुद्ध इन्हीं वजह से ज़्यादा फैला है बौद्ध धर्म, क्योंकि ये उसी के बेस पर उन्होंने ये लिखा था। उन्होंने रोड बनवाए, कुएँ खुदवाए, रेस्ट हाउस बनवाए, मेडिकल ट्रीटमेंट फॉर बहुत ह्यूमन एंड एनिमल्स। उन्होंने ऐसे बहुत सारे काम किए क्योंकि कलिंग का जो युद्ध था उसमें उन्होंने इस तरह का नरसंहार देखने के बाद उनका मन चेंज हो गया और उन्होंने कभी ना युद्ध करने का काम किया। फिर उसने अपना धर्म लेके आए और उसमें ये सारे रूल्स लेके आए। फिर ऑफिशियल्स का ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं जो ऑफिशियल्स कलेक्ट करते टैक्स कहाँ से, from the area under the direct control of the rulers. Royal prince often went to the province. Province का जो हेड बनाते थे गवर्नर, मतलब जो दूर दूर तक प्रोविंस थे उनके हेड होते थे गवर्नर, और गवर्नर होंगे royal prince. Mauryan ruler try to control road and rivers. उन्होंने रोड और रिवर पर कंट्रोल कर रखा था क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट का अच्छा मीडियम थे। जो फॉरेस्ट में रहने वाले थे वो मौर्यन ऑफिशियल्स को क्या दे सकते थे भेंट में? एलिफेंट, टिम्बर मतलब लकड़ी, हनी और वैक्स, प्लांट का जो वैक्स है वो। फाउंडर ऑफ मौर्यन एम्पायर कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य। मोस्ट फेमस है अशोक। प्रोविंस कैपिटल तक्षशिला एम्पायर की कैपिटल थी Pataliputra. Ancient name of coastal Odisha Kalinga. जो एंशिएंट नेम है कोस्टल उड़ीसा का, जहाँ पर युद्ध हुआ वो है कलिंगा। कलिंग का युद्ध हुआ जो अशोक ने लड़ा और वहाँ से उनका हृदय परिवर्तन हुआ क्योंकि वहाँ उन्होंने बहुत मार काट देखी तो वहाँ से उनका हृदय परिवर्तन हो गया। तो वहाँ सिख करने के बाद फिर वो धर्म के कार्य में ज़्यादा लग गए। तो उन्होंने फिर युद्ध वाली नीति छोड़ दी और धर्म प्रचार में लग गए। वो बुद्ध को फॉलो करने वाले थे, बुद्ध से उन्होंने अपना धर्म बनाया जो सब कुछ मीडिएटर मतलब ऐसा था कि सब हर कोई उसे फॉलो कर सके और फालतू की लड़ाई से बच सके।
अशोक हुआ चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य की वो ग्रैंडसन थे और बिंदुसार के सन। चाणक्य वह चंद्रगुप्त का मिनिस्टर था। चाणक्य या कौटिल्य उन्होंने लिखी थी अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र किसने लिखी? रिटर्न बाय चाणक्य। चाणक्य का ही दूसरा नाम है कौटिल्य। तक्षशिला गेटवे था north west of the empire. North west की डायरेक्शन में था ना, वो उस साइड था, नॉर्थ वेस्ट साइड में था, इसलिए गेटवे। जो रॉयल प्रिंस थे उन्हें भेजा जाता भेजा जाता था एज ए गवर्नर। कहाँ? प्रोविंशियल के जो प्रोविंस कैपिटल थी तो वहाँ वो गवर्नर बनाए जाते थे उन्हें उस प्रोविंस को हैंडल करने के लिए। तो गवर्नर कौन थे? रॉयल प्रिंस को ही बनाया जाता था गवर्नर। साउथ इंडिया इम्पोर्टेंट था किसके लिए? गोल्ड और अदर प्रीशियस स्टोन के लिए। अशोक ने गिव अप वार, मतलब वार को छोड़ दिया किसके बाद? कलिंगा को जीतने के बाद। धामा एक is the Prakrit word for the Sanskrit word dharma. धर्म के लिए ही प्राकृत में धामा लिखा जाता है, मतलब धामा और धर्म एक ही है। धामा प्राकृतिक वर्ड है, प्राकृत वर्ड है ये, मतलब ये तब की लोकल लैंग्वेज थी। Ashoka ने अपॉइंट किया ऑफिशियल्स की, जिसे स्प्रेड करने के लिए, धामा को स्प्रेड करने के लिए उसने ऑफिशियल्स लगाए। और जो मेन था वो धामा महामात्य था ऑफिशियल, और मैसेंजर भेजे उसे फैलाने के लिए।